नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Live, मैं हूं आपके साथ कंचन। इस वक्त हम बात कर रहे हैं सीएम Nitish कुमार के द्वारा जो शराबबंदी कानून लागू की गई थी, जिसके बाद आपने देखा कि किस तरह से रोज अपराधी मिल रहे थे, शराब तस्कर मिल रहे थे, बोतलें मिली जो विधानसभा में भी आपने देखा। उसके बाद सीएम Nitish कुमार ने सोचा कि एक ऐसे पदाधिकारी, मद्य निषेध विभाग के पदाधिकारी के के पाठक को उन्होंने नियुक्त किया कि जिनके हाथों में शराबबंदी कानून का जिम्मा Nitish कुमार के द्वारा दिया गया। आए दिन Nitish कुमार कुछ न कुछ अलग-अलग कोशिशें करते हैं शराबबंदी कानून को लागू कराने के लिए। लेकिन अब मुद्दा ये है कि चाहे वो Bihar राज्य हो, चाहे वो भारत देश हो, जो बड़े-बड़े कानून हैं, इतिहास कहता है कि बड़े-बड़े कानून को लागू करने में सरकार को मशक्कत करनी पड़ी थी। बहुत जल्द कोई भी कानून लागू नहीं हो जाता है, क्योंकि इतने सारे जनसंख्या है, चाहे वो Bihar राज्य हो, भारत देश हो, सभी लोगों की सोच नहीं मिलती है और जो उन्हें आदत हो चुकी है शराब का सेवन करने का, वो धीरे-धीरे ही दूर होगा। लेकिन, लेकिन मुद्दा यहाँ ये उठता है कि यदि पुलिस चाह ले, पुलिसकर्मी चाह ले और सीएम Nitish कुमार चाह ले कि शराबबंदी को, शराब कानून को लागू करवाना है, शराब को बनने ही नहीं देना है कि लोग पी पाए, तो ये कानून लागू हो सकती है। अब ये तो पुलिस ही कर सकती है और सीएम Nitish कुमार ही कर सकते हैं। लेकिन अब Nitish कुमार जो अलग-अलग तरीके अपनाते हैं, भांति-भांति के तरीके अपनाते हैं शराबबंदी को लागू कराने के लिए, हालांकि ये अच्छी बात है, लेकिन जो राजद के नेता है वो लगातार Nitish कुमार पे वार करते रहते हैं। अभी जो फिलहाल Shivanand Tiwari जो राजद के वरिष्ठ नेता हैं, उन्होंने Nitish कुमार को लेकर एक तंज कसा है। उन्होंने कहा है, उन्होंने अमित Shah को कहा है कि वो Bihar के गृह मंत्री से सीख ले कि भांति-भांति के जो वो जो तरकीबें निकालते हैं उनसे अमित Shah को सीख लेनी चाहिए। जो हमारे देश के गृह मंत्री हैं उन्हें Bihar के गृह मंत्री से सीख लेनी चाहिए। उनका कहना है कि यदि वो Nitish कुमार के भांति-भांति के तरकीब के बारे में जानेंगे तो वो भी जो देश पे, देश में जो आतंकवादी घुसते हैं वो नहीं आ पाएंगे। तो Bihar के गृह मंत्री पे Nitish और अमित Shah को लेकर उन्होंने ये तंज कसा है। अब देखना होगा कि Nitish कुमार इस तंज का क्या जवाब देते हैं और अमित Shah को लेकर जो Shivanand Tiwari ने तंज कसा है, क्या अमित Shah भी इसका क्या जवाब देते हैं और ये क्या राजनीतिक मुद्दा नया बन के आता है, ये तो अब देखना होगा। बहरहाल खबरों में बने रहने के लिए देखते रहे Bharat Live. धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।